नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है मेरे channel Kumar food eating show में। और आज मैं आपके सामने लेके आया अपनी नई वीडियो। ये आप देख सकते हैं, ये कॉर्न pakora है या फिर makki के जो दाने होते हैं उसका pakora है। और आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। और ये जो makki ke pakore हैं, हम एज अ इवनिंग स्नैक्स के तौर पे यूज़ कर सकते हैं या पार्टीज़ में हम एज अ स्टार्टर के तौर पे यूज़ कर सकते हैं। टेस्ट वाइज काफ़ी अच्छा होता है। आप इसे ग्रीन चटनी या फिर टमाटो केचप के साथ सर्व कर सकते हैं, चाय के साथ इसे सर्व कर सकते हैं। और टेस्ट वाइज बोले तो टेस्ट तो अच्छा होता है, प्लस इसके अंदर क्या होता है, बाहर से काफ़ी क्रंची होता है ये और अंदर से सॉफ्ट रहता है। और ये मोस्टली हम इसे लाइक इवनिंग में स्नैक्स के टाइम हम खा सकते हैं, चाय के साथ हम खा खा सकते हैं, या फिर चाय नहीं है तो भी आप इसे खा सकते हैं। और ये बरसात के मौसम में आप ये काफ़ी अवेलेबल रहता है कॉर्न मार्केट में, तो आप इजीली ख़रीद के परचेज़ करके इसे घर में बना सकते हैं। और मैं आपको कहता हूँ टेस्ट वाइज तो बहुत ही अच्छा है इसका टेस्ट। नॉर्मल जो हम PAKORE खाते हैं आलू के, प्याज के, गोभी के, तो उसके साथ आप इसे भी ट्राई कर सकते हैं। और हाँ दोस्तों, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि जो भी मेरी वीडियो होती है उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए, आप उसे देख सकें। और जैसे आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट ख़त्म होने वाले सारे PAKORE। टेस्ट में मैंने बताया कि काफ़ी अच्छा था, क्रंची था, बाहर से अंदर से सॉफ्ट था।
और आप सबसे रिक्वेस्ट है कि ज़रूर से ट्राई करिएगा और आप मुझे भी बताइएगा कैसा लगा आपको उसका टेस्ट। आप अपने तरीके से बना सकते हैं, इजीली बन जाएगा, ज़्यादा मेहनत नहीं लगेगी। और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें एंड जो भी सजेशन देना सजेशन दे सकते हैं आप मेरे को कि अगर मुझे कुछ चेंज करना है या कुछ वो वीडियो लानी है उसके लिए आप मुझे सजेशन ज़रूर दें। और हाँ दोस्तों, जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है उनका बहुत ही बहुत धन्यवाद। आप लोग के सपोर्ट से मैं इतना आ गया हूँ। और जिन्होंने नहीं किया है, रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आए। और अगली वीडियो तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।